देखिए, पूरा अटेंशन देना सारे के सारे स्टूडेंट्स। यहां लिखा है मैंने कल उसकी मदद की और यहां लिखा है मैंने अभी उसकी मदद की। अब क्वेश्चन उठता है कि सर हम इसको सिंपल पास्ट में बनाएं कि सर हम इसको प्रेजेंट Perfect में बनाएं, या फिर सर हम इसको Past Perfect में बनाएं। Now we have three options, option A, option B and option C. Question उठता है कि सर इन तीनों में से कौन सा वाले ऑप्शन में हम इनको फिट करें। तो जिसमें बात कल उसकी मदद की वाली है, अगर मैं यहां पर की के बजाय की थी भी लिख दूंगा तो भी इस सिचुएशन में याद रखना कल लगा है इसलिए सिंपल पास्ट में ही बनेगा। इसका आंसर आएगा आई हेल्प्ड हिम यस्टरडे। फिर आप बोलोगे सर मदद की थी लगा है तो सर इसमें है ना ये भी तो हो सकता है कि I had helped him yesterday, ऐसा भी तो बना सकते हैं हम। क्या इस टेंस को यूज नहीं कर सकते? इस टेंस को आपको तभी यूज करना है परफेक्ट टेंस को जब आपने कोई काम किया और उस कारण से कोई काम हो चुका था या उसके पहले या बाद में कोई काम हो चुका था। जैसे मैंने कहा जब आप वहां पहुंचे ना, मैं उसकी मदद कर चुका था या मैंने उसकी मदद कर दी थी कल जब आप वहां पहुंचे, तो ऐसी सिचुएशन में कहा जाएगा when you reached there I had helped him। मतलब कोई काम हो गया था, हो चुका था कंप्लीट, तो ही लगाना होता है आपको परफेक्ट टेंस। बाकी हर जगह परफेक्ट टेंस मत लगाया करो। पास्ट में कोई काम हुआ, कल हुआ, लास्ट वीक हुआ, लास्ट मंथ हुआ, लास्ट ईयर हुआ, इवन अगर मैंने कहा भारत जो है 1947 में आजाद हुआ था, तो ये बात भले ही बहुत पुरानी है, 70-75 साल पुरानी, लेकिन english में जब बोलोगे तो सिंपल पास्ट में बनेगा कि Bharat got freedom, India got freedom या भारत गॉट फ्रीडम, जो भी बोलना चाहें, भारत गॉट फ्रीडम इन 1947 आएगा, न कि Bharat had got freedom in 1940, ये नहीं आएगा। ये छोटे छोटे कॉन्सेप्ट है दैट यू मस्ट नो, क्योंकि होता क्या है, बड़ा कंफ्यूजन होता है बच्चों को। तो जब आप बोलोगे मैंने कल उसकी मदद की तो इसका english होगा आई हेल्प्ड हिम यस्टरडे, और दूसरा मैंने अभी उसकी मदद की, अब यहां अभी लिखा है तो अभी लिखने के कारण अब आप इसको जब english में बनाओगे तो अब प्रेजेंट Perfect में बनाओगे, I have helped him now, और अभी जस्ट तो जस्ट नाउ भी लिख सकते हो कि I have helped him just now. अब आप बोलोगे सर मैंने अभी उसकी मदद की है, तो, तो बोला ही नहीं मैंने मदद की बोला, पास में जाना चाहिए, बिल्कुल नहीं, अभी लिखा है मतलब ऑब्वियसली अभी करी होगी मदद आपने, प्रेजेंट में कोई काम रिसेंटली अभी हुआ है। तो यहां पर जब आप बोलोगे कि तो कहोगे I have helped him just now. तो इन टेंसेस को लेकर जरा सा भी कंफ्यूजन दिमाग के अंदर मत लाओ कि मैं सर ये टेंस को कहां लगाऊं, सर मैं है ना ये वाले टेंस को कहां लगाऊं, परफेक्ट वाले को। सर मैं है ना ये Past Perfect को कहां लगाऊं, सर मुझे है ना इनमें बड़ा कंफ्यूजन होता है सर, है ना। तो इनको आप सबसे पहले समझा करो sentences को कि सेंटेंस किस बारे में है। पिछले सप्ताह मैं वहां गया था। अब मुझे बताइए इस सेंटेंस के अंदर क्या दिख रहा है आपको? पिछले सप्ताह दिख रहा है, मतलब किसमें बात होगी? Simple पास्ट में, क्योंकि last week, last month, last year, ago, before, है ना, आ, कोई ईयर की बात हो 1947, ये सब किसमें बनते हैं? Simple पास्ट में। तो जब आप कहोगे पिछले सप्ताह मैं वहां गया, तो आप english में कहोगे last week I went there. कोई जरूरत नहीं last week I had gone there. I had gone there कब बोलना है? जब आप कहोगे when you reached here I had already gone there, जब आप यहां पहुंचे तो मैं पहले से वहां जा चुका था। तो जब कोई काम हो गया था पास्ट में, तब आपने कोई काम किया तो ही यहां लगाना है। और ये कब लगाना है? अभी हाल ही में मैंने एक बहुत शानदार मूवी देखी, तो हाल ही में देखी तो क्या कहोगे? रिसेंटली आई हैव वॉच्ड, ये देखो I have watched a very good movie, कौन सा टेंस? Present Perfect tense. तो ऐसे आपको सेंटेंस के अकॉर्डिंग चीजें यूज करनी हो। अभी तो गया वो जस्ट, तो किसमें बनेगा? Just now he has gone, just now he has gone. अभी तक उसने खाना नहीं खाया, तो अभी तक उसने खाना नहीं खाया, अभी तक मतलब अभी तक काम हुआ नहीं है, परफेक्ट की बात है। So far he has not eaten food, या he has not eaten food till now, he has not eaten food so far, he has not eaten food by now, he has not eaten food yet. क्योंकि अभी तक के लिए english में बहुत सारे वर्ड हैं। अभी तक को क्या कहते हैं english में? सो फार भी कहते हैं, टिल नाउ भी कहते हैं, बाय नाउ भी कहते हैं, है ना, स्टिल भी कहते हैं, यट भी कहते हैं। लेकिन यट कहते हैं नेगेटिव मीनिंग में, स्टिल यूज करते हैं अफर्मेटिव मीनिंग में। तो इस तरीके से आपको ये सारे यूजेस को लर्न करना है। तो बेसिकली कोई बड़ा कॉन्सेप्ट है नहीं कि ये मैं ये टेंस लगाऊं कि ये टेंस लगाऊं। सेंटेंस को सुनो, समझो और उसके अकॉर्डिंग बोल दो। अरे अभी तो मैंने मोबाइल मेरा ठीक करवाया था कुछ दिन पहले ही, बताओ क्या आएगा? अभी रिपेयर करवाया था, मतलब I have got my cell phone repaired just now, ठीक है ना। और अगर आपने बोला कि कुछ दिन पहले, तो फ्यू डेज अगो, अब फ्यू डेज अगो लग जाएगा तो Simple पास्ट में चला जाएगा। Few days ago I got my cell phone repaired.
I got my cell phone repaired. ये कॉजेटिव वर्ब में बना है। गेट रिपेयर्ड का मतलब होता है रिपेयर करवाना, करना नहीं करवाना, ये सिखाएँगे आगे आपको। तो इस तरीके से सेंटेंस को समझना और समझ के रिप्लाई करने की टेक्निक को डेवलप करना होगा मैं। तो कोई सा भी टेंस यहाँ से आप बनाओ, जैसे आपने कहा वो क्रिकेट खेलता है, ही प्लेज क्रिकेट, वो क्रिकेट खेलता था, ही प्लेड क्रिकेट, तो या फिर उसने क्रिकेट खेला कल, ही प्लेड क्रिकेट यस्टरडे, वह कल क्रिकेट खेलेगा, he will play cricket tomorrow, वह अभी क्रिकेट खेल रहा है, ही इज प्लेइंग क्रिकेट नाउ, वह कल इस समय पर क्रिकेट खेल रहा था, he was playing cricket on this time yesterday, वह कल इस समय पर क्रिकेट खेल रहा होगा, he will be playing cricket on this time tomorrow, वह वहाँ जा चुका है, ही हैज गॉन देयर, वो वहाँ जा चुका था, ही हैड गॉन देयर, वो कल तक वहाँ जा चुका होगा, he will have gone there by tomorrow. और ऐसे ही लास्ट में जब आप कहोगे तो आप वहाँ पर लगाओगे जब कोई काम एक समय से होते आ रहा है। मैंने कहा मैं दो दिन से ये सेशन अटेंड कर रहा हूँ, तो I have been attending this session for two days, since oblique four लगाओगे। पास्ट में क्या लगाओगे, had been, I had been attending this session for two days, since oblique four लगाओगे। और फ्यूचर में मैं दो दिन से सेशन को अटेंड कर रहा हूँ, I will have been attending this session for two days. ठीक है, जब इस तरीके से आप चीजों को बनाओगे, जब इस तरीके से चीजों को समझोगे ना, तो चीजें टफ नहीं लगेंगी। मैं क्या बोल रहा हूँ आपसे, everything is easy when you know the right method to make it and nothing looks tough. कोई भी चीज टफ नहीं लगती, बिल्कुल इजी गोइंग और आसान हो जाती है, हलवा हो जाती है जस्ट आपकी भाषा में कहूँ। लेकिन वो कब होती है? When you understand the right concept to make it. And that's why insist कि एक एक चीज को समझ के बनाना है। अब आप करो क्या, यहाँ से स्टार्ट करो एक सेंटेंस को, है ना, पूरा यहाँ तक ट्वेल्व में है ना, बैक टू बैक बोलने की practice करो पहले तो। चलो आओ बनाते हैं, मैं बोलता हूँ आप उसको english में करना। वो क्रिकेट खेलता है, क्या कहोगे? ही प्लेज क्रिकेट। वो क्रिकेट, अ, खेलता था या उसने क्रिकेट खेला, ही प्लेड क्रिकेट। वो क्रिकेट खेलेगा, ही विल प्ले क्रिकेट। वो क्रिकेट खेल रहा है, ही इज प्लेइंग क्रिकेट। वो क्रिकेट खेल रहा था, ही वॉज प्लेइंग क्रिकेट। वो क्रिकेट खेल रहा होगा, he will be playing cricket. वो क्रिकेट खेल चुका है, ही हैज प्लेड क्रिकेट। वो क्रिकेट खेल चुका था, ही हैड प्लेड क्रिकेट। वो क्रिकेट खेल चुका होगा, he will have played cricket. वो सुबह से क्रिकेट खेल रहा है, he has been playing cricket since morning. वो सुबह से क्रिकेट खेल रहा था, he had been playing cricket since morning. और वो सुबह से क्रिकेट खेल रहा होगा, he will have been playing cricket since morning. Right. So उम्मीद करता हूँ कि बारह टेंस आपके दिमाग में सबको फिट हो गए होंगे, या जितने लोग भी सेशन में हैं अभी सबको पूरा डीपली समझ में आ गया होगा what I have taught you today. And I think you must have understood, uh, what is the difference between simple past, past perfect and present perfect. क्योंकि तीन टेंस भी बहुत ज्यादा स्टूडेंट्स को जो है दिक्कत देते हैं, है ना।